आज आपको अचानक अपने सामाजिक संबंधों से व्यावसाइक लाब होगा। अपने इस रिष्टे का प्रयोग अपनी चवी बनाने में करें और साथ ही अपने इस व्यावसाइक संबंध को और अधिक मजबूत बनाने की कोशिश करें। क्या पता कब कौन सा रिष्टा काम आ जाए। इसलिए हमेशा अपने रिष्टे को बनाए रखें। हेल्थ आज आप सिर्दर्द से पीडित रहेंगे। यह सब काम के बोज या व्यक्तिगत परिशानी के कारण है। अगर आप कंप्यूटर या टीवी पर ज्यादा समय बिताती हैं तो आपको अपनी आखों को उचित आराम देना होगा। आराम से ज्यादा काम करने के लक्षणों का पता लगाएं। आज आप थोड़ा निराश और उदास अनुभव करेंगे क्योंकि आपने जिसे दिल दिया उसने उसका अनुकूल उत्तर नहीं दिया। आपको उसने मना नहीं किया पर जिस गर्म जोशी, उमंग और जल्दबाजी की आपको उससे आस थी वो नहीं मिली। धीरज रखें और अपने जजबातों पर लगाम लगाएं। सफलता मिलेगी। करियर उच अधिकारियों से आप खुश खबरी की उम्मीद कर सकते हैं। आपने अपनी संस्था के लिए जो कड़ी महनत की थी, अब उसका फल आपको जरूर मिलेगा। ये लाब किसी भी रूप में मिल सकता है, जैसे की तारीफ, प्रमोशन, विदेश यात्रा, तनख्वाह में व्रिध्धी या फिर अपने विभाग में जो बदलाव आप चाह रहे थे, वो भी मिल सकता है। आपको जो मिल रहा है, उसे पूरी खुशी से स्वीकार करें। अगर आप उत्पादन उद्योग में ही हैं, तो आज आपके सामने फायदा पहुँचाने वाले कई विकल्प आएंगे। इसमें आपको परेशानी भी नहीं होगी, क्योंकि सभी विकल्प एक से बढ़कर एक हैं, इसलिए थोड़ा समय लें और इनमे से अपने लिए सबसे बढ़िया विकल्प चुनें। इस अच्छे मौके का भरपूर मजा लीजिए। आज आपको अपने कीमती सामान को ध्यान से रखने की जरूरत है, वरना आपका कोई सामान खो सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि आप चिंतित हो जाएं, बस थोड़ी सावधानी बरतने की जरूरत है। आज आप स्वास्थ को लेकर खुशनमास्थिती में रहेंगे। आज आप अपना दिमाग सकारात्मक भावनाओं जैसे प्यार, आशा और विश्वास की तरफ लगाएं, इससे आपको लाब मिलेगा। आप अपनी और से किसी भी कारे को अच्छे तरीके से करें, ताकि आज आप शहर से बाहर भ्रमन के लिए जा सकते हैं, जिससे आपके अपने जीवन साथी के साथ दोबारा से अच्छे संबंध कायम होंगे। आप प्रसंदता अनुभव करेंगे। आपका साथी, आपके सम्मुक, अपना प्रगाढ प्रेम, एवं आतनियता प्रदर्शित क करेगा, जिससे प्रेम की अनुभूती होगी। बच्चों को उनके दादा दादी या नाना नानी के पास छोड़ कर जाने पर अपने को दोशी ना महसूस करें, क्योंकि आपके घर में ना रहने के बावजूद भी वे अच्छा समय व्यतीत करेंगे। करियर। जरूर करें, इससे अंत में आपको ही लाब होगा। पूज वचतुराई को परकना होगा। कुछ लोग आपकी सीमाओं को लांग कर आपकी परेशानी का सबब बनते जा रहे हैं। आपको शानत रहते हुए उनको रोकने का प्रयास करना होगा। शानती पूरवग उन लोगों तक अपना संदेश पहुचा दें। सेहत को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, मगर मेहनत करने से आप फिर से पहली वाली स्थिती में आ जाएंगे। बाहर टहलने जाएं, ताजी हवा और व्यायाम से आपको लाब मिलेगा। व्यायाम आपको वजन बढ़ने की परेशानी से भी बचा सकता है, जिससे आप बहुत दिनों से लड़ते आ रही हैं, रुमैंस, आज आप दिन भर हाल में मिले दोस्त के बारे में सोचते रहेंगे, ये एक शनक आकरशन के अलावा कुछ नहीं, इसलिए अपनी भावनाओं पर लगाम लगाएं, और आगे बढ़ने की कोशिश ना करें, आज का दिन कारिक्षेत्र में आज आपको कुछ चुनोदियों का सामना करना पड़ सकता है, इसके लिए आपको अपना ध्यान अपने काम पर केंद्रित रखना होगा, अपनी जिन्दा दिली से आप अपनी सभी परेशानियों को आसानी से हल कर लेंगे, Finance, हो सकता है कहीं से आपको कोई ऐसी रकम मिले, जिसके लिए आपने कभी कोई प्रयत्न भी नहीं किया हो, हो सकता है कोई आपको तोहफा दे दे, कोई आपको अपना उत्तराधिकारी बना ले, या भागे भरो से कोई और धन हाथ लग जाए, जो भी हो यह ऐसा धन है, जिस नहीं दे दें, यानि जिस धंग से धन आया, उसी धंग से उसमें से कुछ खर्च करें, राशिकर्क, Overview, आज आपका कोई मित्र आपसे मदद मांग सकता है, इस मित्र को शायद आपकी मदद की अवशक्ता हो, इस मित्र के साथ वफादारी निभाएं, उसके भले के लिए अगर आपको उसकी आलोचना भी करनी पड़े, तो भी पीछे ना हटें, अगर आपका मित्र कोई गलती करे, तो भी उसकी गलती का एहसास उसे अवश्य कराएं, ठेल्द, आज आपका लक्ष व्यायाम होगा, इसका मतलब ये है कि आज आपको व्यायाम करने की जरूरत है, जो कि आप बहुत दिनों से नहीं कर रहे थे, अगर आप हिलने डुलने का काम नहीं करेंगे, तो आपकी सेहत खराब हो सकती है, आज जिन जाएं और जब तक पसीना ना निकले रुके नहीं, ऐसा करने के बाद आपको खुशी होगी, रूमांस, आज आपको चाहिए कि जानकारी में नहीं है, रोजाना की इस जद्दो जहद के बावजूद आप किसी निशकर्श पर नहीं पहुँच पाएंगे, आज आप विचार करें कि क्या वास्तव में आप अपने रिष्टे से खुश हैं, यही खुशियां आपके वैवाहिक जीवन में सपनों का आधा करियर अपने बहु आयामी व्यक्तित्व के बल पर आपको आर्थिक लाब मिलेगा, यही नहीं करियर में भी अच्छे मौके मिलेंगे, एक आर्थिक लक्ष निर्धारित करके चलने से आपको सपलता हासिल करने में आसानी होगी, कड़ी महनत की बड़ी जरूरत है, सकारात्मक सो अस्याओं को हल करने के प्रयास शुरू कर देंगे, यह समय बीमारियों या मुद्दों को केवल उपर से हल करने का नहीं है, आपको उन्हें जड़ से मिटाने का प्रयास करना चाहिए, यह काम ज़रा मुश्किल है, पर असंभव नहीं आपको बुरे सपने कुछ तनाव दे सकते हैं, आप सोने से पहले सारी चिंताएं भूल जाएं, तभी आप ठीक से आराम कर पाएंगे अपने संबंध में बदलाव ना लाने के कारण, आपके साथी के साथ कुछ नोक जोक हो सकती है, अपने विवहार की समीक्षा करना आवश्चक है, यदि आपका साथी कुछ कहना चाहता है, तो शान्ती से बात सुने करियर, यदि आप बेरोजगार हैं और नौकरी की तलाश कर रही हैं, तब आपको अपने किसी मित्र से आज किसी आकरशक प्रस्ताव में साहयता का संदेश आ सकता है, हो सकता है कि ये वास्तविक काम न हो जिसे आप ढूंड रही हैं, लेकिन इसे स्विकार करने पर आप प महनत आपको आगे बढ़ने में मदद करेगी, अगर आप महनत करते हैं तो आपको धन से भी नवाजा जा सकता है, राशिकन्या, ओवर्वियू, आज आप पूरे दिन चिंतित और परेशान रह सकते हैं, इस तनाव का कारण चाहे जो भी हो, आप बस अपनी भावनाओं पर काबू रखें और ज़्यादा परेशान ना हो, परेशानिया तो आती जाती रहती हैं, इनसे सीख लेकर आगे बढ़ना चाहिए, हेल्थ, आज आप पाएंगे कि अचानक आपका स्वास्त बिगड रहा है, ये आपको गेहन चिंता में डाल सकता है, जिससे आपको मानसिक द अलट कर अपना रोश व्यक्त ना करें, अन्यथा यही आपके रिष्टों में तनाव का कारण बन जाएगा, आज के दिन घर में शान्ती बनाए रखें, वो अपने साथी के साथ मिलकर भरपूर आनंद लें, आखिरकार आपका प्यार आपके बिगडे मिजाज को खुश मि भावित है, आपको कोई नई नौकरी का निमंतरन मिल सकता है, इस मौके का लाब उठाकर आप अपने करियर को और आगे बढ़ा सकते हैं, आज आप अपना बजट बढ़ा सकते हैं, एवं आपके पास आगामी योजनाओं के लिए कुछ धनराशी उपलब्ध होनी चाहिए आपकी आर्थिक योजनाओं वह कटिन श्रम के लिए धन्यवाद, इस बची राशी को आप बैंक में रखिए जहां इसकी आवशकता है, लेकिन इसके लिए आप सावधान रहें कि आपकी माली हालत उतनी बुरी ना हो जितनी आप सोचते हैं, आप अपनी आर्थिक योजन ना मिले तो परेशान ना हूँ, ये सफलता आपको किसी भी रूप में मिल सकती है, जैसे कि अपने उच्छ अधिकारी द्वारा सराहना, तरक्की या फिर कोई इनाम आदी, इसी तरह आगे भी जिन्दगी में सफलता हासिल करते रहें। रहकर अपने काम करने होंगे, और ध्यान रहे, आग या फिर गर्म करने वाले उपकरणों से सचेत रहकर काम करें। रोमैंस आप अपने आपको बधाई दीजिए, क्योंकि सब काम ठीक से हो रही हैं, और आप अपने लक्षों को निश्चित समय पर पूरा कर पाएंगे। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए, कि अपनी जिम्मेदारियों को बखू भी निभाएं, इससे आपको उन्नती के कई अफसर मिलेंगे, इसका फायदा अपने में और सुधार लाने के लिए करें। सितारे आपके पक्ष में हैं, इसलिए आर्थिक क्षेतर में आपको आज कोई बड़ी उपलब्धी मिलने वाली है। इसलिए अफसर में भी संसाधन है, उनका प्रयोग समाज के कल्यान में करें। साथ ही अपनों को खुश करने का भी प्रयास करें। आज आप कुछ दान करेंगे या फिर अपने साथी के लिए कोई उपहार खरी देंगे। किसी ना किसी तरह आपके संसाधनों से किसी ना किसी को तो लाब होगा ही। हेल्थ, ध्यान रहे, जोकिम उठाकर आप अपने घर से ज्यादा दूर ना निकल जाएं, क्योंकि सड़कों की हालत ज्यादा अच्छी नहीं होगी। घर के आसपास की सड़कें ज्यादा बारिश होने से या फिर सड़क निर्मान की वज़ह से खराब हो सकती हैं, जिसकी वज़ह से आप लंबे समय तक ट्राफिक में फस सकते हैं। आपको यही सलाह दी जाती है कि जोकिम उठाकर घर से ज्यादा दूर ना जाएं। रुमैंस की दुनिया में आपके खाते में आज पुनह मिलन का योग है। आज आप अपने पुराने पार्टनर से मिल सकते हैं। आने वाला व्यक्ति आपको हैरत में डाल देगा। मौके का लाव उठाएं। करियर कारिक शेत्र में आपको अपनी महनत के लिए अच्छा प्रतिभल मिलेगा। इसके लिए आपको अपनी सभी प्रतिभाव का प्रयोग करना होगा। सफलता पाने के लिए आपको अपने लंबे समय के उद्देशों को भी ध्यान में रखना चाहिए। आपकी नई पारिक प्रस्ताव के पाने की उम्मीद कर रही हैं, तब आज इसके बीच आने वाली रुकावट हच जाएगी। आपकी कड़ी महनत का फल आपको मिलने वाला है। हेल्थ, बुरे सपनों से सावधान रहें। आप पूरी तरह आराम करने की कोशिश करें और परिशान न हो ताकि ठीक से सो सकें। अपने काम और तनाव को भूल जाएं और आराम पर ध्यान दें। अगर आपको कोई सपना आए तो भूल जाएं और फिर से सो जाएं। रुमैंस, आप अपनी नई और अच्छी सोच के कारण अपने साथी का ध्यान अपनी और केंद्रित करेंगे। आप में इस बदलाव के कारण आपका साथी, आपका साथ पाने में खुशी महसूस करेगा। आपकी सकारात्मक सोच भविश्य में आपके रिष्टों को और अ किसी व्यवधान के पढ़ या काम कर सकें। आप पाएंगे कि आज आपका ध्यान अपनी जिम्मेदारियों से भटका हुआ है। अगर आज आप अपना ध्यान केंद्रित कर सकें, तो आप पाएंगे कि आप बहुत आगे निकल गए हैं। आज संभल कर निकलने का दिन है, इसलिए कुछ चीजों को कल पर छोड़ दें। राशी मकर, ओवर्वियू, आज आप अपने ग्यान का दाइरा बढ़ाने की कोशिश करेंगे। आज का दिन इस काम के लिए शुभ भी है। अगर आप अपनी जिन्दगी से उप गए हैं, तो आपको इसमें नया पन लाने के लिए कुछ अच्छी किताबे पढ़नी चाहिएं। आज आप कुछ नया सीखने में व्यस्त रहेंगे, जिसके कारण आप अपनी रुचियों को एक नई दिशा में बढ़ता हुआ पाएंगे। हेल्थ, आज आप स्वादिष्ट और स्वच खाना पसंद करेंगे। आज खूब मस्ती करें क्योंकि ऐसे दिन बार बार नहीं आते हैं। आज आपको स्वादिष्ट भोजन करने में बहुत मज़ा आएगा, मगर इसके साथ आप ये भी ध्यान रखें कि आप उतनी ही ज्य विचय बढ़ाने के लिए कुछ समय बिताएं। आप पाएंगे कि ये व्यक्ति आपके लिए उप्युक्त पार्टनर साबित हो सकता है। करियर आज स्रिजनात्मक प्रतिभा का लाब रंग कर्मी उठाएंगे। उनका अपने जीवन का श्रेष्ट समय चल रहा है। इस अवसर को चिरकाल तक बनाए रखने के लिए आपको कड़ी महनत और समर्पन की आवशकता है। आत्म विश्वास और निरंतरता से आप अप अपने मन चाहे परिणाम पा सकते हैं। आप इस समारोह में खूब मजा करेंगे और उन रिष्टेदारों से मिलेंगे जिनसे आप बहुत दिनों से नहीं मिल पाए हैं। स्वास्त को मद्दे नजर रखते हुए ये आपके लिए अच्छा दिन है जब आप अपनी क्षमताओं को जान कर अपने कारे पर किंद्रित हो सकेंगे। अच्छे खान पान पर ध्यान दें और खुद को मनुरंजग गतिविधियों में व्यस्त रखें ताकि आप अपनी उर्जास्तर को बनाए रख सकें। आप अपनी उर्जाशक्ति को बढ़ता देखेंगे जिससे आपका मूड अच्छा रहेगा और आपका दिन आनंदमई रहेगा रोमान्स अपने प्रेम प्रसंग बढ़ाने के लिए अपने साथी को संदेश भेजें। इससे आपका साथी इस संबंद को बनाए रखने वह आगे चलने की आपकी इच्छा के बारे में जानेगा। आप जो कहें वो सच्चा वो उत्तेजना भरा हो। मगर साथी स अपने साथी को ये जताएं कि आप कितने सच्चे वो उत्त्सुक हैं। कुछ भी सिर्फ इसलिए ना कहें कि आपका प्रेमी उसे सुनने का इच्छुक है। करियर अगर आप अपने निश्चे पर अटल रहें तो जहां पहुँचना चाहते हैं वहां पहुँच सकते हैं। आपके पास कोई जादूई छड़ी नहीं है लेकिन अगर आप अपने काम को कड़ी महनत से पूरा करने की कोशिश करें तो सफल जरूर होंगे। आप अपनी क्षमता के प्रती इमानदार रहें और नए-नए क्षेत्रों में अपनी रुची बनाएं। आज खर्ष तो जादा है लेकिन पैसे की आवक उतनी नहीं दिख रही जितने आप उम्मीद कर रहे थे। इसलिए अपने बजट का लेखा जोखा एक बार फिर से कर लें क्योंकि आपकी उपरी आमदनी का जो एक स्रोत है वह भी बंद होने की आशंका है। लेकिन चिंता म आपके घर पर खुशियों का माहौल बना रहेगा। बहुत समय से घर पर चल रहे जगड़ों से आपको मुक्ति मिलेगी। आज आपके कुछ रिष्टेदार आपके घर आ सकते हैं। आज आपके घर वो उसके आसपास का माहौल आपको संपूर्णता का एहसास कराएगा। हेल्थ आज आपके साथ कोई दुरघटना घर सकती है। इसलिए खुद पर शारिदिक श्रम और तनाव कम रखें। आज आपकी मास पेशियां और जोडों से संबंधित कोई परिशानी आ सकती है। इसलिए हलका व्यायाम करें। अगर आप बाइक चलाते हैं तो ध्यान र अपनी इस तुनक मिजाजी और नकारात्मक्ता को अपने रास्ते में ना आने दें। ठंडे दिमाग से काम लें और अपने दोस्तों और परिवारवालों के साथ समय बिताएं। फालतू की बहस में ना पढ़ने। करियर। नए विचारों से काम करने के कारण आपका अच्छा मौका है। इससे आप जो चाहें वो पा सकते हैं। इस व्यवसाय से आपको पैसे और व्यवसाय दोनों में तरक्की मिलेगी।